Food allergy एक ऐसी एलर्जी है जिससे बहुत कुछ लोग इफ़ेक्टेड होते हैं। हर दस में से चार लोग इस food allergy से इफ़ेक्टेड होते हैं। और ये एक ऐसी एलर्जी है कि पर्टिकुलर किसी फूड को खाने के बाद हमारी बॉडी में एक अलग तरीके का एलर्जी हो जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम हम इसी food allergy के बारे में डिस्कस करेंगे। So keep watching this video. Welcome to Doctor Hussain's YouTube channel. This is Doctor Mushfiq Hussain from Doctor Hussain's Advance Homeopathic Clinic, Bhopal. आज की इस वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे वो food allergy के बारे में बात करेंगे। food allergy एक तरीके की एलर्जी है जिसमें पर्टिकुलर फूड या किसी इन्वायरमेंट में उसका इम्यून सिस्टम एक एबनॉर्मल रिएक्शन करने लगता है। पर्टिकुलर फूड को लेके वो एंटीजन बनाने लगता है और उस फूड को किसी भी बीमारी समझकर उस पर अटैक कर देता है और उस वजह से वो इम्यून सिस्टम अपने कुछ तरीके के सिम्टम प्रोड्यूस कर, या तो स्किन एलर्जी होने लगती है, उसको अस्थमेटिक अटैक आने लगता है, बहुत सीवियर ईचिंग होने लगती है, पूरी बॉडी में स्वेलिंग आ जाती है। केस में तो अनकॉन्शियस हो जाते हैं पेशेंट्स, ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। तो ये पर्टिकुलर food allergy कहलाती है। पर्टिकुलर फूड को लेके ये एलर्जी होती है। इन्वेस्टिगेशन के होते हैं, ब्लड सैंपल लेके इन्वेस्टिगेट किया जाता है जिसमें कलेक्टिव और कनेक्टिव देखा जाता है कि क्या प्रॉब्लम है, किस चीज़ से एलर्जी है, किस चीज़ से एलर्जेंट है, ये ये पूरे इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर किया जाता है। इसके मैनेजमेंट के लिए कभी भी किसी को इस तरीके का food allergy हो, हम घबराएं नहीं, पहले प्रॉपर मैनेज करें। कुछ भी अगर आप घर में हैं तो उसको इलेक्ट्रॉल दें या कोकोनट मिल्क दे के उस एलर्जी से उसको रिलैक्स करें, रिलीफ दिलाएं, आराम से उसको लिटा दें। अगर पैनिक अटैक है, अस्थमेटिक अटैक है तो खिड़की दरवाजे खोल दें जिससे उसको फ्रेश एयर मिले। इसके अलावा कोकोनट मिल्क ज़रूर दें क्योंकि ये उसके स्टमक में जाके उसकी food allergy को काफ़ी हद तक रिलीफ दिलाएगा। और इसके बाद कुछ Homeopathic medicine हैं जिनको हम प्रिस्क्राइब करके काफ़ी हद तक food allergy से बचा जा सकता है। इसमें पर्टिकुलर फूड के हिसाब से मेडिसिन डिसाइड होती है। इसमें जैसे कि अगर किसी मिल्क पीने के बाद कुछ food allergy के सिम्टम आते हैं तो यहाँ उन पेशेंट्स को हम magnesium mur, magnesium carb medicine देके उनको हम मिल्क की एलर्जी को दूर करते हैं। कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको को ले फ्रूट को लेके एलर्जी होती है उन्हें, तो उन पेशेंट को हम पेशेंट्स को हम चाइना मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं जिनको पर्टिकुलर को लेकर एलर्जी हो। उसके बाद ड्राई फ्रूट को लेकर एलर्जी है तो यहाँ उन पेशेंट्स को हम इपीकॉक मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, साथ में ब्राइनिया मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, जिससे पर्टिकुलर ड्राई फ्रूट्स को लेके ये डिपेंड करता है कि किस ड्राई फ्रूट से उसको एलर्जी हो रही है। इसके बाद अगर मीट पर्टिकुलर चिकन या कोई पर्टिकुलर मीट से उसको एलर्जी है तो यहाँ उसको हम पल्सेटिला टू हंड्रेड या थर्टी उसकी बॉडी के हिसाब से देख के उसको मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर। मेडिसिन fish allergy की, जिनको फ़िश से या प्रॉन्स से एलर्जी है, यहाँ उन पेशेंट्स के लिए आ, उन पेशेंट को हम पल्सेटिला सीपिया मेडिसिन और नेट्रम सल्फ मेडिसिन से हम उनकी fish allergy को दूर करते हैं। और एक एलर्जी जो बहुत कॉमनली देखी जा रही है, gluten allergy, जिनको पर्टिकुलर वीट से एलर्जी होती है, उन पेशेंट्स को हम सोराइनम टू हंड्रेड में देके उनकी इस पर्टिकुलर food allergy को दूर करते हैं। और इन सारे एलर्जी को एक परमानेंट क्योर दिया जाता है, क्योंकि ये एलर्जी जैसा कहा जाता है कि ये ठीक नहीं होंगी, परमानेंट ठीक नहीं होंगी, लेकिन होम्योपैथी मेडिसिन अगर आप प्रॉपर टाइम तक लेते हैं तो डेफिनेटली इस food allergy से आप काफ़ी हद तक रिलीफ पा सकते हैं। Doctor Hussain's advance homeopathic clinic में हमने डिफरेंट food allergy के पेशेंट्स को सक्सेसफुल ट्रीटमेंट किया है, जिसमें पर्टिकुलर वीट एलर्जी वाले पेशेंट्स थे जिनको हमने बहुत सक्सेसफुल ट्रीटमेंट दिया है। पर्टिकुलर मीट एलर्जी थी उनको, उन पेशेंट्स को भी हमने बहुत अच्छा परमानेंट रिलीफ दिया है। कुछ पेशेंट ऐसे थे कि वेजिटेबल्स खाने के बाद उनके पूरे चेहरे पे स्वेलिंग आ जाती थी, अपर लिप स्वेलिंग हो जाती थी, उन पेशेंट्स को भी हमने परमानेंट क्योर दिया है और एक सक्सेसफुल ट्रीटमेंट दिया है। तो आपको भी इनमें से कोई भी मेडिसिन लेना हो तो एक बार आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, प्रॉपर इन्वेस्टिगेट करवाएं और इस food allergy को एक प्रॉपर ट्रीटमेंट से आप आराम से इसको परमानेंट क्योर पा सकते हैं। I hope ये आपके लिए यूज़फुल होगी। Thank you for listening. Stay healthy, stay happy.